नमस्कार, मैं शिखा सिंह और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. दिल्ली के मंगोलपुरी फ्लाईओवर के पास की एक वीडियो है जिसमें देखा जा सकता है कि दो व्यक्ति जो है एक महिला को जबरन गाड़ी में बिठाने की कोशिश कर रहे हैं। ये वीडियो पूरे देश में वायरल हो रहा है और इससे देश में सनसनी मच चुकी है। जिस इस वीडियो के वायरल होने के बाद महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने एक नोटिस जारी किया है दिल्ली पुलिस को। स्वाति मालीवाल ने लिखा है कि महिला को जबरन गाड़ी में डालने और पीटने की इस वायरल वीडियो पर संज्ञान लेते हुए मैं दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर रही हूँ। इन लोगों के खिलाफ आयोग सख्त एक्शन सुनिश्चित करेगा। हालाँकि ये पहला मामला नहीं है जब दिल्ली जैसे शहर में ये इस तरह की घटना हो रही है। इससे पहले भी कांझावाला कांड और ना जाने निर्भया आपको याद ही होगा, और अनेकों ऐसे मामले हैं जिस पे अभी तक कुछ कार्रवाई नहीं हुई है। मामले ऐसे होते हैं जो सुर्खियां बटोरते हैं, जो वीडियो वायरल होती है उस पे तो एक्शन लिया जाता है, लेकिन आप सोचिए कि कितने सारे ऐसे मामले होंगे पूरे देश में जिसको जो अभी तक वीडियो बन के वायरल नहीं हुआ है। हालाँकि आप खुद सोचिए कि जब दिल्ली जैसे शहर में, जो राजधानी है देश की, जब उसमें महिलाओं की ये हालत हो सकती है तो बाकी राज्यों में, छोटे-छोटे गांवों में, शहरों में महिलाओं की क्या हालत होती होगी। जहां बीजेपी सरकार हमेशा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लगाती है, लेकिन नारा के विपरीत क्या बेटी बच पा रही है, क्या बेटी पढ़ पा रही है? आपको मैं एनसीआरबी की आंकड़े बताऊंगी जो 2021 और 22 में उन्होंने आंकड़े जारी किए थे। उससे पहले और भी मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहती हूँ। स्वाति मालीवाल का मैंने आपको Twiter हैंडल बताया कि उन्होंने किस प्रकार से दिल्ली दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया है कि वो इस पे एक्शन ले। वहीं पे एनवीटी दिल्ली लिखता है कि दिल्ली मंगोलपुरी में कल रात एक लड़की को जबरन कार में बिठाकर ले जाने के मामले में दिल्ली पुलिस ने जांच शुरू की है। डीसीडब्ल्यू दिल्ली ने भी इस मामले में नोटिस जारी कर दिल्ली पुलिस से जवाब मांगा है। हालांकि इस मामले में कार्रवाई शुरू हो गई है और दिल्ली पुलिस हरेंद्र कुमार सिंह का कहना है कि जो गाड़ी का नंबर प्लेट है उस उसकी जांच हो रही है, उसकी कार्रवाई वो करेंगे आगे। वहीं जनतंत्र टीवी लिखता है कि राजधानी दिल्ली में एक बार फिर से महिलाओं के खिलाफ हुई एक वारदात ने सनसनी फैला दी है। मंगोलपुरी फ्लाईओवर के पास एक व्यक्ति द्वारा महिला की पिटाई कर उसे जबरन कार में बैठाने की घटना कैमरे में कैद हुई है। डीसीडब्ल्यू की अध्यक्ष स्वाति जयहिंद ने संज्ञान लेते हुए दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया है और कहा, महिला आयोग आरोपियों पर सख्त कार्रवाई करेगा। दिल्ली पुलिस ने ट्वीट की है इस मामले पे संज्ञान लेते हुए, उन्होंने बोला है कि हम इस पे कार्रवाई करेंगे। हालांकि इस, इस वीडियो को देखते हुए जिस प्रकार से ये वीडियो वायरल हो रहा है उस पर सारे दिल्ली पुलिस ने एक्शन लिया है और इस पे कार्रवाई हो रही है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि इसके अलावा और छोटे-छोटे राज्यों में, छोटे-छोटे शहरों में कितनी लड़कियां शोषण का शिकार होती होंगी, कितनी लड़कियों के साथ दुष्कर्म होता होगा। बीजेपी सरकार तो बे, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा लगा ही रही है, लेकिन मैं बार-बार कह रही हूँ कि ये नारा बदल देना चाहिए, क्योंकि ना तो बेटियाँ बच रही हैं और ना ही बेटियाँ पढ़ रही हैं। आपको हैरानी होगी एनसीआरबी के आंकड़े सुन के। एनसीआरबी के आंकड़ों के मुताबिक पूरे देश में सतासी रेप और एक घंटे में उनचालीस केस दायर होते हैं, जिसमें दिल्ली में, सिर्फ दिल्ली की मैं बात बता रही हूँ, राजधानी दिल्ली में एक दिन में पाँच दशमलव छः रेप के मामले सामने आते हैं, सिर्फ राजधानी दिल्ली की बात मैं बता रही हूँ। और एनसीआरबी के आंकड़े के मुताबिक कौन राज्य रेप के आ, मामले में सबसे ऊपर है? सबसे पहले नंबर पे है राजस्थान। राजस्थान में 6342 मामले, मध्य प्रदेश में 2947 और उत्तर प्रदेश तीसरे नंबर पे है और दिल्ली चौथे नंबर पे है। आप सोच सकते हैं कि उत्तर प्रदेश जो पूरे देश का सबसे बड़ा राज्य है, दिल्ली जो राजधानी है, इन सब राज्यों की जब ये हालात है तो आप सोचिए कितनी महिलाएं बच रही होंगी शोषण से, कितनी महिलाएं रोज इसका सामना करती होंगी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी के पूर्व निदेशक शारदा प्रसाद तीन राज्यों राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में रेप के मामलों में बढ़ोतरी का कारण उन्होंने बताया कि सामंती विचारधारा का होना ही रेप का कारण है। लेकिन जहां पे दो साल की बच्ची, दो महीने की बच्ची आए दिन अगवा कर ली जाती हैं, जो शोषण का शिकार होती हैं। आज एक मामला जो सुर्खियां बटोर रहा है, ना जाने कितने मामले होंगे जो दबे हैं अभी तक। आपको क्या लगता है कि महिला को सशक्त करने के लिए सरकार क्या कर रही है? जितना ही वो जोर शोर से नारा लगाती है बेटी बचाने का, उतना ही जोर शोर से महिलाओं के साथ बलात्कार, शोषण और छेड़खानी के मामले इस तरीके से आते रहते हैं। आपकी इस पूरी वीडियो पे क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।